गुड़गाओं में पैसों की भी कमी नहीं हैं, परिस्त्रमी लोगों की भी कमी नहीं है, एक गुड़गाओं अब हरियाना का गाओं नहीं रहा गया, एक गुड़गाओं मिनी हिंदुस्तान है, मिनी हिंदुस्तान, पुरा देश यहां बसता है, लेकिन भाईयों भेनों, गुड़गाओं जैसे बैंगलोर की चर्चा है, जैसे हैद्राबाद की चर्चा है, हिंदुस्तान के मान चित्र पर, गुड़गाओं की भी वही जगा बनने की संभाव ना थी, गुड़गाओं में वो ताकत है, लेकिन हर्याना के कॉंग्रेस के इन्हे लोग के राजनेताओं ने, गुड़गाओं बदल गया, लेकिन वो नहीं बदले, उनकी आदत नहीं बदली, और जैसे माफिया साही, गुंड़ा साही, और इलाके में चलाते हैं, देश भर से आये हुए महमानों के बीज भी, उन्होंने वो ही कारणा में चलाए, और उसका परणामी आया, कि गुड़गाओं जो देश के प्रमुख शहरों में, अपनी जगा बनाने की सम्भावना थी, यह सपने इनी सरकारों ने, इनी नेताओं ने, यही माफिया साही ने, यही गुंड़ा गिर्दी ने, वो सपने चूर के चूर कर दिये, और इसलिए भावयों भहनों, अभी भी वक्त है, देश भर से आयों के बसे हुए, मेरे प्यारे भावयों भहनों, अभी भी वक्त है, बिगड़ी बाजी बनाई जा सकती है, बर्बाद हो रहे गुड़गाओं को बचा सकते हैं, यहां पर आर्थिक विकास भी आत्रा में नई जान भर सकते हैं, यहां का इंफस्त्रक्चर चर मरा गया है, आवश्यक्ताओं की पूर्ति नहीं कर पा रहा है, उसे फिर से आधुनिक बनाया जा सकता है, विकास की पुरी आत्रा में प्रान भरे जा सकते हैं, और भाईयों भहनों, हमें सेवा करने का मोका दीजिए, आपके सपने पूरे करने का हमें अउसर दीजिए, भाईयों भहनों, पचास साल तक आपके सपने अधूरे रहे होंगे, हम विश्वाद दिलाते हैं आपको, पाँच साल के भीतर भीतर स्थिती हम बदल करके रख देंगे भाईयों, यह मैं आपको विश्वाद दिलाता हूँ, चुनाओं में आते समय तो वने धेर सा रवादे करते हैं, लेकिन हर्याणा में मैंने देखा है, वही परिवार शाही चलती है, जो ऐसा ही मुख्या शपत लेकर के मुख्यमंत्री बन जाता है, उसके बेटे, उसके भतीजे, बहुएं, दामाद, सबके साथ, सबके सर लग जाते हैं, और इनका सरकार चलाने का तरीका देखिए, एक तो सरकारी व्यवस्ता होती है, कमिश्नी होती हैं, डिस्टिक कमिश्नर होते हैं, डेपुडी डिस्टिक कमिश्नर होते हैं, वो पूरे देश में की ववस्ता है, हरियान में दूसरा है, सरकार की ववस्ता अपनी जगा पे, इनकी परिवार की ववस्ता पेरलल चलती है ये अपने बेटों को जागीर बाढ़ देते हैं बेटियों को दामादों को जागीर बाढ़ देते हैं वो कहते हैं देखो ये दो जिले तुमारे दूसरे को कहते हैं दो जिले तुमारे तीसरों को कहते हैं दो जिले तुमारे बाड़ देते हैं पूरे हरियाना को बाड़ देते हैं और एकाद बेटा सिकायत करता है कि पिता जी आपने तो ऐसे जिल्ले उसको दिये हैं कि वहां तो माला माल है मुझे तो आपने ऐसा इलाका दे दिया जो बिलकुर रुखा शुका है तो फिर बाप कहता है चाद चिंदा मत करो पुलीस वाले का डिपार्टमेंट तुझे दे देता हूँ तो दीसरा चिलाता है तो कह ठीक है ख़दान का काम तुझे देता हूँ मुझे बताए यही चलाए कर नहीं चलाए यह जागीरे बाटी गई कि नहीं बाटी गई यह जागीरे बाट करके लूट चलाए गई कि नहीं चलाए गई क्या यह लोग कंत्रा है क्या यह लोग कंत्रा है यह संपत्ति की मालिक हर्याणा की जनता है इसे लूट ने नहीं दिया जाएगा और इसलिए भाईयों मैंनो हरियाना की अपनी तांकत इतनी जबर्दस्त है कि हरियाना तेज गती से आगे बढ़ सकता है दिल्ली के पास है इसका शहरी चरित्र भी है ग्रामी चरित्र भी है एक अध्बूत संयोग वाला और छोटा सा राज्य है चाहे उत्री ताकत से आगे बढ़ाये जा सकता है एक छोड से दूसरे छोड जाना है तो तीन-चार गंडे में पहुंच जाते हैं इतना कितना आसानी से इस राज को बढ़ाये जा सकता है लेकिन भाईयो भेनों ये अपनों को ही समालने में खो जाते हैं हरियाना की जंता को समालना उनका सपना नहीं होता है इसलिए भाईयो बैनों मैं देख रहा हूं ये चुनाव भ्यान में ये मेरा आखरी कारकम है अभी मैं जिन्द से आ रहा हूं जिन्द से मैंने जिन्द में ऐसा विराट रूप पहले कभी नहीं देखा था आज मैंने जिन्द में जीत की जीत देखी है भाईयो जीत की जीत देखी है और जिन्द में जब जीत की जिन्द दिखाई जयती न तो फिर तो हरियाना उसी दिशा में चल पड़ता है भाईयो आज हमारे हर्याना में उत्पादन बढ़े के न बढ़े यहां की आर्तिक सिती सुद्रे के न सुद्रे यह ऐसी सरकार है जो बिजली भी नहीं दे पा रही है पानी भी नहीं दे पा रही नव जवान को रोजगार नहीं दे पा रही माताओ बहनों को सम्मान नहीं दे पा रही यह देश्प्रकार से दलीत मात कन्याओं पर बलातकार की घट्टाएं गटी और खुद उनीकी सरकार के समय बने हुए कमिशन ने जिस प्रकार का रिपोर्ट दिया अक्रोश वेक्त किया उसके बावजुद्वी हर्याणा की सरकार को कन्याओं पर बलातकार करने वाले माफियाओं गुन्दागर्दी के शिर्मोर लोगों को F.I.R. तक लिखने की हिम्मत इस सरकार में नहीं थी भाईयों क्या आपका जिवन माफियाओं के हवाले करना चाहिए ये तबाही का मंदिर बंध होना चाहिए और इसले भाईयों बेहनों इस चुलाओं में मैं देख रहा हूँ मैंने लोगसभा के समय भी हर्याणा में ऐसा मिजाद नहीं देखा था भाईयो उसके बाउजुद भी हर्याणा ने जो लोगसभा में अभुत्पुर्व विजय दिया था अभुत्पुर्व विजय दिया इस बार तो मैं उससे भी डबल लोगों को देखता हूँ हर सभा में देखता हूँ सारे पुलिटिकल पंडित भी इतना तो मान गए हैं दो प्रकार की चर्चाएं आजकल चल रही है एक बहुत बड़ा वर्ग है बहुत सारे सर्वे हैं वो यही कहते हैं कि पूर्ण बहुमत के साथ भारतिय जनता पार्टी की सरकार बनेगी लेकिन कुछ लोग कहते हैं कि नहीं पूर्ण बहुमत वाली सरकार नहीं बनेगी कि ऐसा कहने वाले लोग कहते हैं सरकार बनाने में कुछ न कुछ कम पड़ जाएगा लेकिन ये लोग भी एक बात दंके की चोड़ पे कह रहे हैं कि नंबर एक पार्टी तो बीजेपी ही बनेगी इसका मतलब ये ताय है कि सभी पॉलिटिकल पंडित ये बात को मानते हैं कि सरकार भाजपा की बनने वाली हैं कुछ लोग कहते हैं पूर्णबोमत्स के साथ कुछ लोग कहते हैं दो चार कम पड़ जाए लेकिन मेरे भाईयों भेनों मैं आप से अगर करने आया हूँ आप किसी हालत में भी लूली लंगडी सरकार मत बनाना किसी की मदद लेनी पड़े ऐसी सरकार मत बनाना मेरे भाईयों वरना पूरा हर्याना के लिए जितनी चाहिए नैं उतनी चीजें कि मदद करने वाले लूट लेंगे आपके सारे सपने चुरा के ले जाएंगे और इसलिए भाईयों बहनों और इंदिनों देश का मिजाज पूरुन बहुमत का मिजाज है आज देखिए दुनिया में हिंदुस्तान के नाम का जैजेकर हो रहा है कि नहीं हो रहा है जरा पूरी ताकत से बताई हो रहा है कि नहीं हो रहा है जापान में भी अमेरिका में भी भारत भारत हो रहा है कि नहीं हो रहा है अमेरिका में भी भारत का जैकार हुआ कि नहीं हुआ क्यों हुआ क्यों हुआ क्यों हुआ क्यों हुआ क्यों हुआ नहीं है ये पूरी दुनिया में अमेरिका में भी भारत माय की जय के नाद गुंजले लगे ये मोदी के कारण नहीं ये आपके कारण है आपके कारण सबासो करोड बेश वासियों के कारण है भायों पांच महिने पहले लोगसभा के चुनाओं में जन्ता ने तीस साल के बाद पहली बार पूर्ण बहुमत वाली सरकार बनाई ये पूर्ण बहुमत वाली सरकार बनने के कारण जब मोदी किसी को मिलता है न तो सामने वाले नेता को मोदी नहीं दिखता है जब मोदी मिलता है तो उसे सवासो करोड हिंदुस्थान ही दिखते हैं सवासो करोड ये टाकद है लोग तंत्र की ये टाकद है जिसके सामने दुनिया स्विकार करती है भाव्यों बहनों आम मुझे बताइए हर्याना का भी जय जय कार होना चाहिक नहीं होना चाहिए होना चाहिए नहीं होना चाहिए अगर हर्याना का जैजे कार करना है तो हर्याना में भी पूर्ण बहुम्मत वाली सरकार बनाईए बनाएंगे पक्का बनाएंगे चोर लूट करने वालों को बिदाय दे देंगे सफाया कर देंगे भाज्य भनो हर्याना को बचाना है तो एक गुन्दा गिर्दी से बचाईए यह माफिया साही से बचाईए यह पुछ परिवारों ने जो अपनी जागीर बना लिए उट जागीर से बचा लिजे बाईयो और इसलिए मैं आज आपसे अनुरोद करने आया हूं गुर्गावा का इस पुरे इलाके का भाग्य बदलने के लिए पंद्रा अक्तुबर से बड़ा कोई अउसर नहीं हो सकता भाईयो ये हर्याना ये हर्याना कुरुक्षेत्र की दर्ती है और कुरुक्षेत्र वाले उंगली की ताकत क्या होती है बड़ाबर जानते है भगवान सी कृष्ण के उंगली पर एक सुदर्सन चक्र था एक सुदर्सन चक्र अर विजय स्री अंकित कर दी थी भाईयो आपकी उंगली में भी वो ही ताकत है पंदरात तुबर को पंदरात तुबर को कमल के निशान पर बटन दबाईये सारी आतताई शक्तियों का मिनास हो जाएगा भाईयो लुटेरों का खेल खतम हो जाएगा बरबादी के दिन समाप्त हो जाएगे भाईयो भहनो हर्याना विकास की यात्रा पिर आगे बढ़ जाएगा और इसलिए मैं आज अनुरोद कर जाया हूँ भारत के जंता पार्टी को विजयी बनाईये पूर्ण बहमत के साथ विजयी बनाईये सभी उमीदवारों से मेरी प्रांस ना आजाएगे सारे उमीदवार आजाएगे बाईो बेनो यहां से जाते समये मेरी एक बात मानोगे सबके सबका जवाब चाहिए मुझे मानोगे पक्का मानोगे मैं जो कहूंगा करोगे यहां से जाते समये प्लास्तिक की बाटल पड़ी हो प्लास्टिक पड़ा हो कागज के टुकडे पड़े हो उठा के ले जाओगे एक गुरुग्राम है एक द्रोनाचार्य की भूमी है इसे गंदा करने का हमें अधिकार नहीं है साप करके जाओगे ना पक्का करके जाओगे दोनों पुठी मन करके हमेरे साथ बोली है भारत माता की जाओगे भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत 爬नवाद Until the police conclude their work I have nothing to react to I am not going to react to repeated media leaks and drama about the same झाल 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 झाल